आज मैं आपके साथ में एक नए तरीके की paneer sandwich शेयर कर रही हूँ, जो पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाती है और हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। तो सुबह की जल्दबाजी में आप अपने बच्चों के लंच बॉक्स में ये बनाकर दे सकते हैं। healthy sandwich है और घर में भी आप ब्रेकफास्ट में बना के खा सकते हैं। तो पाँच मिनट में झटपट से बनकर तैयार हो जाती है ये पनीर की sandwich. बिल्कुल नए तरीके से बनाया है फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं कैसे बनाना है। तो मैंने पचास ग्राम पनीर लिया है। पनीर अपने हिसाब से आप ले सकते हैं, आपको कितनी sandwich बनाना है। तो यहाँ पे मैंने पचास ग्राम पनीर लिया है, इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। साथ में एक चीज़ क्यूब है, उसको भी छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे, या तो आप ग्रेट करके ले लीजिए। तो यहाँ मैं टुकड़े करके ले रही हूँ। अब यहाँ पे आप पनीर के साथ में आपको चीज़ पीसना है तो एक मिक्सर का जार लेंगे और इसका एक पेस्ट सा तैयार करेंगे। तो थोड़ा सा इसमें हम डालेंगे नमक अपने पनीर के अकॉर्डिंग कि जितना भी आपका पनीर हो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक थोड़ा सा ऐड कर दीजिएगा। और बिल्कुल थोड़ा सा दूध ऐड करिएगा, ये नॉर्मल दूध है, ठंडा दूध है, रूम टेम्परेचर वाला, इसे ऐड कर दीजिएगा। आप फ्रिज से रखा हुआ दूध भी ले सकते हैं, बस इस तरीके से पेस्ट तैयार कर लीजिएगा। फिर यहाँ पे चीज़ क्यूब को मैंने ग्रेट करके ले लिया है, उसे भी साथ में ऐड कर लेंगे। अब साथ में यहाँ पे ऐड करेंगे हम चिली फ्लेक्स और गिनो, यहाँ मैंने ऑर्गिनो डाल दिया है। अब मैं काली मिर्च का पाउडर डालूँगी और चिली फ्लेक्स। नमक तो ऑलरेडी डाल दिया है जब हम पनीर का पेस्ट तैयार कर रहे थे, तो नमक डालने की ज़रूरत नहीं है और बस अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको जो भी आपको चीज़ पसंद है वो डाल सकते हैं। मैंने यहाँ चीज़ क्यूब अमूल की डाली हुई है और बस क्या है, बस अच्छी चीज़ें से मिक्स कर लेंगे तो एक पेस्ट सा तैयार हो जाएगा। और पीसते समय दूध बहुत ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं तो आपका जो पेस्ट है वो बहुत गीला बन जाएगा। तो हमें बस पीस जाए पनीर हमारा अच्छे से, इस तरीके से हमें पनीर स्प्रेड बना लेना है, पनीर चीज़ स्प्रेड। बस क्या है, हमने यहाँ पे ब्राउन ब्रेड ली है आटे की। आटे की ब्रेड ब्रेड हेल्दी होती है, तो आप चाहें तो वाइट ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ ब्राउन ब्रेड यूज़ की हुई है और बस क्या है, जो हमने ये पेस्ट तैयार किया है पनीर का, उसे हमें लगा देना है अच्छे से। और आप चाहें तो यहाँ पे ये चीज़ और भी डाल सकते हैं, अगर आपको बहुत चीज़ी खानी है तो ये आपके ऊपर है, या चीज़ स्लाइस रख सकते हैं। तो मैंने खाली दो चीज़ क्यूब का यूज़ किया है, एक पीसते समय पनीर को और दूसरा मैं ग्रेट करके डाल दिया है। आप चाहे तो चीज़ स्लाइस भी यूज़ कर सकते हैं। ये ब्रेड में अपना ये बैटर लगाइए और उसके बाद एक चीज़ स्लाइस रख दीजिए। बस क्या है, पैन गरम करेंगे और बटर घी जिससे आपको सेकना है अपनी ब्रेड को, उसे पैन पे अच्छे से फैला लीजिए। फिर अपनी ब्रेड की जो sandwich आपने बनाई है उसे अच्छे से आप ग्रिल कर लीजिए या सेक लीजिए, जैसे भी आपको, या आपके पास में sandwich ग्रिलर है उससे कर लीजिए, जैसे भी आप sandwich बनाते हैं उस तरीके से ब्रेड को मैंने यहाँ पे ग्रिल पैन है मेरे पास, उसमें मैंने अच्छे से सेक लिया है। तो अच्छे से हम इसे सेक लेंगे तो अच्छी सी क्रिस्पी हो जाएगी और बस बहुत ही हेल्दी है फ्रेंड। वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
और बहुत ही healthy sandwich होती है और ये ब्राउन ब्रेड से बना रही हूँ और पनीर तो हेल्दी होता ही है। तो बस क्या है, और सुबह झटपट से ये बच्चों के लंच बॉक्स के लिए ये रेसिपी बन के तैयार हो जाती है paneer sandwich की। और बिल्कुल नए तरीके से है, कोई झंझट नहीं है, पनीर को काटो, पहले बनाओ, सिर्फ पनीर को लेना है, पीसना है और बस चीज़ डाल देना है। और बच्चों को तो चीज़ बहुत पसंद आती है, तो ये sandwich भी बहुत ही पसंद आएगी। तो ज़रूर ट्राई करिएगा, कमेंट में बताइएगा कि आपको ये छोटी सी सिंपल सी पाँच मिनट में बन के तैयार होने वाली paneer sandwich कैसी लगी। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much friends.